Good morning everyone and welcome my blogs. तो टाइटल से आपको पता चल ही गया होगा कि हम लोग किस बारे में बात कर रहे हैं, मतलब किस बारे में बात करेंगे, अबाउट our life, मतलब हम औरतों के लाइफ के बारे में। तो समय को नहीं गंवाते हुए मैं डायरेक्ट उस पर आती हूँ। मैं ना अपना experience इसमें शेयर करूँगी पार्ट बाय पार्ट, और आपका भी हमको सुनने का मन कर रहा है बट हम नहीं कर सकते हैं ना, तो आप कमेंट कीजिएगा। तो ऐसा है कि सबसे मतलब जो जो क्यूट सा रिलेशन होता है माँ और बच्चे का, उससे स्टार्टिंग करते हैं। हम लोग, हम लड़कियों में तो बहुत सारी चेंजिंग्स आते रहते हैं, शारीरिक भी, रिश्तेदार रिश्तेदार जो हमेशा चेंज होते रहते हैं, रिश्ते हमेशा बदलते रहते हैं कि आज तुम फुआ बन गई हो, मौसी बन गई हो, बीबी बन गई हो, माँ बन गई हो, बहू बन गई हो, नानी बन गई, दादी बन गई, मर गई। <laughs> इतने सारे रिश्ते निभाते निभाते फिर हम लोग ख़त्म हो जाते हैं। तो लाइफ है ना बहुत छोटा है, उसको एंजॉय करके जीते हैं, अपना लाइफ है। ठीक है, जो जैसा है ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन जिस चीज़ से आपको प्रॉब्लम है तो उसको ख़त्म करने की कोशिश कीजिए। तो बात कर रहे हैं माँ और बच्चे के रिश्ते के बारे में। तो हम लोगों का ना जैसे जैसे बच्चा होता है तो बहुत सारे परिवर्तन होता है लाइफ में, बहुत सारे चेंजिंग्स आते हैं, शारीरिक चेंजिंग्स बहुत सारे आते हैं, लाइक मोटे हो जाना, और जो प्रेगनेंसी के टाइम में जो पेट में मार्क्स पड़ जाते हैं वो, उसके बाद से ये झइयाँ आ जाना। तो झइयाँ इसका इसका दवा है, लोग करते हैं, क्योंकि मुझे मेकअप का उतना शौक नहीं है तो मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देती हूँ उस पर। मुझे सिंपल रहना और ये लोअर टी शर्ट में ही रहना अच्छा लगता है, क्योंकि मैं गांव से बाहर हूँ और इन लॉज भी यहाँ पे नहीं है, तो कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता। सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन तब हो जाता है जब से इन लॉज आ जाए अचानक से, और फिर वो गड़बड़ हो जाता है थोड़ा सा सर ढकने के लिए ना, तो फिर दौड़ भाग इधर करना पड़ता है। तो it's okay, it's normal. तो बात ये कर रहे हैं ना कि बहुत सारे चेंजिंग जो आते हैं हम लोगों में, जैसे कि हम लोगों, मेरा ये हुआ है, झैया हुआ है, तो मेरे बाबू के बाद से हो गया है और ठीक भी हो जाएगा। पेट का मैक्स का बात है तो वो जब मैं हॉस्टल में रहती थी गोरखपुर में, तो वहाँ पे नर्सिंग के लिए कोर्स करती थी, तो वहाँ डॉक्टर से जब मैंने पूछा था कि इसके लिए कोई उपाय है क्या, कोई ट्रीटमेंट है क्या, तो उन्होंने बताया था कि हर किसी के नसीब में ये नहीं होता है, जिसका बच्चा होता है उसी को होता है। It's mean कि ये तुम्हारे लिए गिफ्ट हुआ ना, तो क्यों दवा ढूंढना। लोग जिसके बच्चे नहीं है उससे पूछो कि कितना ये हो, तो कोई बात नहीं, ठीक है, it's okay. लेकिन प्रॉब्लम्स ये है ना, जैसे कि जब मोटापा आ जाता है, अब सबके लिए नहीं, जैसे अब हम ऐसा ऐसा सुनते आ रहे हो कि वाह your personality is very good, you looking nice, sari में तुम बहुत अच्छी दिखती हो, और फिर आप अचानक से बर्गर बन जाते हो, लाइक मी। हम्म हम्म देखिए कितना मोटी हो गई हूँ। तो I really lost my confidence मतलब जैसे किसी के सामने बात करती हूँ तो कोई बात नहीं it's okay हम बात कर लेते हैं, क्योंकि मैं अपने आप को नहीं देख रही हूँ ना तो मुझे लगता है कि मैं वही हूँ जो मैं हूँ। बट जब मैं कैमरे को फेस करती हूँ और जब वीडियो बनाती हूँ, तब मुझे ये दिखता है, ये दिखा? <laughs> तो फिर मैं बहुत अनकंफर्टेबल फील करती हूँ और अच्छा नहीं लगता है कॉन्फिडेंस नहीं आता है वीडियो बनाने में। तो संदीप सर हैं, संदीप महेश्वरी, वो बोलते हैं कि अगर कोई भी टारगेट बना रहे हो और पूरा नहीं कर पा रहे हो तो किसी से शेयर करो ना। फिर वो तुमको टीस करते रहेगा या फिर तुम्हारे ईगो की वजह से या फिर वो टीस करेगा तो तुमको वो करना ही पड़ेगा। तो मैं दो साल से सोच रही हूँ, दो साल से मोटी भी हो रही हूँ, दो साल से सोच भी रही हूँ कि मैं इसको कैसे करूँ। स्टार्टिंग में ना स्टार्टिंग में ये नहीं कि मुझे पता नहीं चला कि मैं मोटी हो रही हूँ, मुझे पता चला कि मैं मोटी हो रही हूँ, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। जैसे लोग बोल रहे थे कि हाँ तुम तो हेल्दी हो गई हो, तुम मोटी हो रही हो तो अच्छा भी लग रहा था। मैंने सोचा कि चलो एंजॉय कर लेते हैं और पूरा का पूरा श्रेय मेरी मम्मी को जाता है, क्योंकि जब मैं पतली हो गई थी तो अरे मम्मी सब ऐसी ही होती हैं, आती थी तो लोग ऐसे बोल तू, लोग ऐसे कहे तू। उसके बाद से मैंने बोला कि चल ठीक है मम्मी, आपका भी पूरा करते हैं और फिर मैं ये हो गई। तो अब मैं मम्मी को बोलती हूँ कि ये हो गई हूँ और मेरा तुम्हारा प्यार का बोझ मुझसे उठाया नहीं जा रहा है। तो मैं वही बोल रही थी कि कल से मैं मतलब कल बीता हुआ कल मैं बनाई थी वो, चाट बनाई थी घर पे। मैंने सच में नहीं खाया, बस टेस्ट के लिए खाया था, थोड़ा सा दो चम्मच खाया था। और मैं सोचती हूँ कि डाइट करूँ, लेकिन नहीं हो पाता है ना, क्योंकि घर पे तो हरदम कुछ ना कुछ बन रहा है। और फिर मैं ही बना रही हूँ तो थोड़ा तो ट्राई करना बनता है, लेकिन प्रॉमिस तो नहीं कर रही हूँ बट I will try कि कल से मैं रेगुलर रनिंग करने जाऊँगी एक्सरसाइज करूँगी। और आप लोग जो जो भी कोई देख रहे हैं तो आप भी मेरे मेरे इस प्रॉब्लम से हैं तो चलिए साथ मिलके करते हैं और देखते हैं कि कितना वेट लॉस होता है। आज वो करते हैं, क्या बोलते हैं वेट लिफ्टर जो होता है, उसको ऑर्डर करते हैं और देखते हैं कि कितना केजी हो गया है और कल से कंटिन्यू करेंगे। तो बातें तो बहुत सारी हैं। One by one part by part हम लोग बात करेंगे और आज से ये स्टार्ट करते हैं। तो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए thank you और नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ना बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो जो मैं चाहती थी और जो नहीं भी चाहती थी अपने आप ही भगवान दे दिए हैं। सब कुछ है मेरे पास, हर चीज़ है। अब लोगों को लगता है कि दिखाती हूँ, ये घर है मेरा और गांव से बाहर है। लोगों को लगता है कि कैसे रहती है, कि ऐसा घर है, बट it's okay, मैं मैं खुश हूँ, मैं अपनी लाइफ को जी रही हूँ, एंजॉय कर रही हूँ, क्योंकि ये मेरा ड्रीम था कि ऐसी जगह पे मैं रहूँ जहाँ कोई नहीं हो, सिर्फ मैं ही मैं हूँ और चारों तरफ फ्लावर्स हों। आप जहाँ भी देखिएगा मेरा मतलब अमरूद का पेड़ है, उसमें अमरूद लगे हुए हैं, केला है, उसमें आ, केला भरा हुआ है, दो तीन गो ऐसे ही है, सब कुछ है यहाँ पे। इसके लिए मुझे कोई दिक्कत नहीं है। और जो सपोर्ट चाहिए तो आप लोग हैं ही तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और खुश रहिए हमेशा, क्योंकि लाइफ बहुत छोटा है ना। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो चली जाती हैं, फिर वापस नहीं आती है। इतना सीरियस नहीं है, जैसे कि ये बाल। मैं ना, जब मैं स्कूल में पढ़ती थी, सच में बहुत बुरा लगता है जब आप वन पीस रहते हो मतलब कहीं पर हो, वन पीस हो, आपको अटेंशन मिल रहा है हर चीज़ में, लेकिन बाद में जाकर आप पीछे हो जाते हो तो फिर सच में बुरा तो लगेगा ना। <laughs> तो जब मैं स्कूल में पढ़ती थी तो बाल इतने भी लंबे नहीं थे, लाइक कमर तक था, लेकिन मोटा बहुत ज़्यादा था। तो सोचिए कि करली बाल है और उसके बाद से बहुत मोटा है, पूरा ये है, मतलब वाव टाइप का था। और सब लोग नोटिस करते थे कि हाँ इस क्लास में उसका बाल बहुत अच्छा है। उसके बाद से पूरा बाल ही झड़ गया। अब तो बेबी, अब तो बेबी नहीं, नाइन्थ टेंथ क्लास से झड़ना स्टार्ट हो गया था। आपको ऐसे लगेगा कि मोटा ही है, लेकिन मुझे पता है कि बहुत मोटा था। तो यही है कि कॉन्फिडेंस नहीं आता है वीडियो बनाने में। <laughs> But it's okay, it's it's parts of life. या कहो कि हो सकता है मैंने कोई, क्या बोलते हैं उसको, लापरवाही किया होगा, इसीलिए झड़ गए होंगे। तो पता नहीं, वीडियो थोड़ा सा बेवकूफ़ी भरा हो गया या पता नहीं। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा प्लीज़, और डिसलाइक नहीं कीजिएगा। And take care, bye bye, take care, bye, and thank you for watching.